बहुत पुरानी बात है। दो मुनि थे। दोनों सगे भाई थे। पहले भाई का नाम शंख मुनि और छोटे भाई का नाम लिखित मुनि था। दोनों भाई बहुत ही विद्वान थे। दोनों जंगल में अलग अलग आश्रम बनाकर रहते थे। एक बार लिखित मुनि अपने बड़े भाई शंख मुनि से मिलने के लिए उनके आश्रम में गए। शंख मुनि उस समय आश्रम में नहीं थे। लिखित मुनि को बड़े ज़ोर की भूख लगी थी। उन्होंने शंख मुनि के आश्रम में लगे पेड़ से एक फल तोड़ लिया और उसे खाने लगे। उसी समय शंख मुनि आ गए। अपने भाई को देखकर उन्हें बहुत प्रसन्नता हुई। लिखित मुनि को फल खाता देखकर शंख मुनि बोले, यह फल तुमने कहाँ से तोड़ा है? लिखित मुनि ने उत्तर दिया, यह फल तो मैंने आपके आश्रम में लगे पेड़ से तोड़ा है। शंख मुनि कुछ सोच कर बोले, अगर कोई व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति की वस्तु बिना पूछे ले लेता है तो यह काम क्या कहलाएगा? यह काम तो चोरी कहलाएगा, लिखित मुनि ने कहा। शंख मुनि बोले, कोई चोरी कर ले तो उसे क्या करना चाहिए? लिखित मुनि बोले, चोरी करने वाले व्यक्ति को राजा के पास जाकर अपने पाप का दंड मांगना चाहिए। पाप का दंड भोगने पर व्यक्ति पाप मुक्त हो जाता है। शंख मुनि ने कहा, तुमने मेरे आश्रम से चोरी करके फल खाया है। तुम राजा के पास जाकर इस चोरी का दंड भोग कर आओ। लिखित मुनि राजा के पास पहुँचे। राजा उनका आदर सत्कार करने लगे। लिखित मुनि ने अपना अपराध राजा को बताया और कहा, राजन, आप मुझे मेरे अपराध का उचित दंड दीजिए। राजा बोले, एक राजा को कोई भी अपराध क्षमा करने का भी अधिकार होता है, इसलिए मैं आपको क्षमा करता हूँ। लिखित मुनि बोले, मुझे क्षमा नहीं चाहिए, बल्कि अपने अपराध का दंड चाहिए प्रभु। मैंने पाप किया है, मैं अन्य पापियों की ही भांति दंड का अधिकारी हूँ। लिखित मुनि के लगातार आग्रह करने पर राजा उन्हें दंड देने के लिए मजबूर हो गए। उनके राज्य में चोरी करने वाले के हाथ काट दिए जाते थे। राजा के आदेश पर जल्लाद ने मुनि के हाथ काट दिए। हाथ कटने का मुनि को जरा भी दुख नहीं हुआ। दंड पाकर लिखित मुनि बड़ी प्रसन्नता से अपने भाई शंख मुनि के पास पहुँचे और अपने भाई से बोले, भैया, मैंने अपने अपराध का दंड पा लिया है। शंख मुनि ने अपने भाई को गले से लगा लिया और बोले, चलो अब स्नान कराएँ। स्नान करने के बाद पूजा करेंगे।
दोनों भाई नदी में स्नान करने के लिए चल दिए। लिखित मुनि ने स्नान करने के लिए डुबकी लगाई और डुबकी लगाकर जैसे ही वे बाहर आए, उनके दोनों हाथ पैर बिल्कुल ठीक हो गए। वे समझ गए कि यह उनके भाई की कृपा का फल है। लिखित मुनि ने शंख मुनि से कहा, भैया, अगर मेरे हाथों को सही सलामत करना था तो मुझे दंड क्यों दिलवाया? शंख मुनि मुस्कुराते हुए बोले, तुमने चोरी करके अनुचित कार्य किया, लेकिन मेरी आज्ञा मानकर सहर्ष अपने पाप का दंड भी भोगा, इसलिए मैंने तुम पर कृपा की है। अपने भाई का उत्तर सुनकर लिखित मुनि ने उन्हें दंडवत प्रणाम किया। इसी प्रकार की अन्य व्रत एवं पौराणिक कथा कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि आप भी दूसरों तक इन्हें पहुंचाकर धर्म लाभ प्राप्त कर सकें।